बेल के शेयरों में पाँच परसेंट का उछाल, एफ वाई तेईस में मिले तेईस हजार पाँच सौ अड़तालीस करोड़ के नए ऑर्डर, जानिए क्या है ब्रोकरेज की राय। बेल को वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस से तेईस में तेईस हजार पाँच सौ अड़तालीस करोड़ रुपए के ऑर्डर मिले हैं। यह इससे पहले के वित्त वर्ष के मुकाबले सत्रह प्रतिशत अधिक है। भेल को वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस से बाईस में बीस हजार अठहत्तर करोड़ रुपए के ऑर्डर मिले थे। आज उनतीस मई को कंपनी के शेयरों में पाँच फीसदी की दमदार तेजी देखी गई है। पब्लिक सेक्टर की engineering company Bharat heavy electricals limited BHEL के शेयरों में आज उनतीस मई को पाँच फीसदी की दमदार तेजी देखी गई है। यह स्टॉक एनएसई पर बयासी दशमलव नौ पाँच रुपये के भाव पर बंद हुआ है। कंपनी को वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस से तेईस में तेईस हजार पाँच सौ अड़तालीस करोड़ रुपए के ऑर्डर मिले हैं। यह इससे पहले के वित्त वर्ष के मुकाबले सत्रह फीसदी अधिक है। भेल को वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस से बाईस में बीस हजार अठहत्तर करोड़ रुपए के ऑर्डर मिले थे। वंदे भारत ट्रेनों का मिला है ऑर्डर। भेल ने कहा कि अप्रैल दो हज़ार तेईस में वंदे भारत ट्रेन सेट के ऑर्डर के साथ कुल ऑर्डर एक लाख करोड़ रुपए को पार कर गया है। BHEL BHEL Titagarh wagons limited group को वंदे भारत ट्रेनों के निर्माण और रखरखाव को लेकर अस्सी वंदे भारत ट्रेन के लिए लगभग तेईस हजार करोड़ रुपए करों को छोड़कर का ऑर्डर मिला है। कंपनी ने कहा, भेल ने पावर, इंडस्ट्री और एक्सपोर्ट सेगमेंट में तेईस हजार पाँच सौ अड़तालीस करोड़ रुपए टैक्स को छोड़कर मूल्य के ऑर्डर हासिल किए। इसके साथ कंपनी के कुल ऑर्डर वित्त वर्ष के अंत में इक्यानवे हजार तीन सौ छत्तीस करोड़ रुपए से अधिक के रहे। ब्रोकरेज फर्म की क्या है राय? ब्रोकरेज फर्म प्रभुदास लीलाधर ने अपनी रिसर्च रिपोर्ट में कहा, बिजली की बढ़ती मांग के कारण तीन साल के अंतराल के बाद थर्मल पावर ऑर्डरिंग में तेजी देखी जा रही है। भेल को तीन सात शून्य शून्य मेगावाट के ऑर्डर मिले हैं। ब्रोकरेज ने आगे कहा, इसके अलावा छह शून्य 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 मेगावाट की प्रोजेक्ट्स यमुनानगर, अदानी मुंद्रा, तालाबीरा और नायवेली के लिए बोली लगाने के चरण में हैं, जो मध्यम अवधि में भेल के लिए बेहतर संकेत है। हमारा मानना है कि कंपनी थर्मल पावर ऑर्डर में तेजी और रेलवे, डिफेंस, न्यूक्लियर, हाइड्रो जैसे सेगमेंट्स में डाइवर्सिफिकेशन पर फोकस कर रही हैं, जो लंबी अवधि में अच्छा है।